पर हमें zero of this poly polynomial बोलिए या फंक्शन जो कि डिफाइन है आर पर, ये किस इंटरवल में लाई करेगा ये हमें फाइंड आउट करना है। जो फंक्शन है एफ एक्स वो है minus two x cube plus five x minus six. तो सबसे पहले हम इसका डेरिवेटिव कर लेते हैं। ये होगा f prime x equals to minus six x square plus five ये होगा, और हम पुट कर देते हैं f prime x equals to zero. अगर हम ये ज़ीरो पुट करते हैं तो हमें क्या मिलेगा, minus six x square equals to minus five, minus से माइनस कैंसिल आउट हो जाएगा, x square equals to five upon six और एक्स आ जाएगा plus minus under root five upon six. यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जब हम पॉजिटिव लेंगे तो ये जो वैल्यू आएगी ये अराउंड ज़ीरो आएगी, यानी कि अप्रॉक्स ज़ीरो, और जब हम नेगेटिव लेंगे तब भी ये ज़ीरो के क्लोज रहेगा, यानी कि आप इन दो पॉइंट्स को आप कंसीडर कर सकते हैं। तो यहाँ पर क्या तो इस टाइप का होगा या इस टाइप का, ठीक इसी तरह ये होगा। तो इसके अगर ये इस टाइप का है तो मान लीजिए कुछ इस तरह से मूव करेगा, तो नेगेटिव और पॉजिटिव इसके रूट्स हो सकते हैं। अभी आप देख सकते हैं एक नेगेटिव है एक पॉजिटिव, दो रूट्स जहां पर ये ज़ीरो होगा, एक इस साइड और एक एक साइड, यानी कि दोनों ही एक साइड नहीं हो सकते, या नेगेटिव साइड या positive side. Option B, C और डी यहाँ पर फॉल्स हो जाता है। पॉजिटिव और नेगेटिव सिर्फ ऑप्शन ए में वैलिड है जो कि ज़ीरो के अराउंड है, तो इसी में इसके रूट्स लाई करेंगे। ऑप्शन ए यहाँ पर करेक्ट होगा।